कसरावद नगर में इस वक्त जनपत अद्यक्स का निर्वाचन चल रहा है कसरावद जनपत में कुल 25 सदस्यों का निर्वाचन हुआ था यानि जिस और भी 13 सदस्य जाते हैं वो अद्यक्स चुन लिया जाएगा कसरावद वर्तमान विधायक सचीन यादो का गरा नगर माना आता है तो वहीं भुद्पूर विधायक आत्मान पटेल भी अपने सदस्यों को साधने में लगे हैं अब देखते हैं किसकी जीत होती है और किसकी हार हम खड़ हैं कसरावद जनपत के गेट पर और अंदर अध्यक्स की निर्वाचन प्रकिया जारी है पच्छिस सदस्य हैं जो अपना अध्यक्स चुनेंगे दोनों ही बल जो कांग्रेस और भरती यंदा परटी है अपने जीत के दावे कर रही है वैसे यह जो कसरावद है य देखना यह है कि वरत्मान वीधायक अपने साख बचा पाते हैं या भूत्वरी यिदायक को जितान्य में कामियाब होते हैं व्योवराय कुछी पलोह अब पहज़ाएगा वेसे हम यहां देख रहे हैं कि प्रसाशन ने इस वक्त बहुत कड़ी सुरक्सा व्यस्ता कर रखी है पत्रकारों को भी अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है हम जितनी भी जानकारी है वह बहार से जुटा पा रहे हैं और अंदर जितने सदस्य थे उन्हें भी बड़ी जाच क तक छोड़के गए हैं लेकिन उसके बावजुद भी अब अंदर जाने के बाद सदस्य अपना मत किसे देते हैं यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा कुछी पलों में अध्यक्सा पत्का पहिचला हो जाएगा कि अध्यक्सा का ताज किसके सर बनता है जनता में कोतुहल का सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना पुलें